गुड मॉर्णी प्रीविएस वीडियो में हमने डवलो एस टाइप सेंटेंस के बारे में पढ़ा था मैं डवलो एस टाइप सेंटेंस का एक एग्जामपल अभी आपके सामने और रूँगा और उसके बाद जैसे निकल बताया था इंबेरेटिव सेंटेंस मैं उसको आपके सामने स्टार्ट कर दिता हूँ एक एग्जामपल हम डव्योज का ओड लेते हैं हम सेंटेंस लेते हैं राहुल सैड गीता पॉमा इंवर्डेट पॉमा वैजर बी अंगे सी राहुल सैड नुगांद डाहा हूँल सैड जिता है। तो जिसमें हम देखते हैं हमारा फर्स्ता इसमें जो लेखें रहुल, आफ, गीता, कांजक्शन के बाद में बात चल ले थी जैसा कि पीने फिल्टी में बताया किया था कि कांजक्शन जिस से से स्टार्ट होगा विज़ा रिकूर्टेट स्किर्ट का यहां बयर सिस्टार्ट हो जहा तो अंजक्शन बयर मास चाएक रही और मोट से ओता टो खनक्शन गोड मास मक्वत इए ऐे आगे हैं आइर पकल कि can और सी के बारओं पता हैं सी जो है तो थर्ड परसन हम हैं नहीं करते हैं किसी से भी चैन्ग नहीं होता है तर्ड परसन इसलिए सी का देख अब टैंस की बात करें तो टैंस के लिए हमारे पास है डिक्ल्स 1st नहीं करें टीट प्लस, फास्ट फार्म, ओंज़ा एंस मा? यह हुआ, पास्ट चैंस, पास्ट सिंबल, पास्ट पिंदेफिनेट भी कहता है इसको हम, तो पास्ट सिंबल चैंस, पास्ट पर्फेक्ट में चैंज होता है, इट मेंस, विप, गैड हमाना बन जाएगा, हैड, गोट, गैड गोट, गोट, तो हैड, गोट, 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 और यश्टर जी का, दा, प्रीवियस, तो इस पर आप, जो कल पास्ट शूरू किया रहा था, वस टाइप, उसका मैंने एक एग्जाम्पल और गिया, उप्ते सांदे, ताकि पुरानी चीज इंपूब होजाए, कुछ वस दाउट हो, प्लियर हो जाए, और फिट नया पॉंट, श्टार्ट किया जाए, तो वयर का हमने रहा था एग्जिया, इस बीव को एगा उस नहीं किया, शी, प्रणाउम भान नो चैंज, दिप्लस हर्फों, हर्फ प्लस हर्फों, नूपॉंट, यह श्रीगा दा नया पॉंट की बात की जाएं, तो हम आते हैं, फॉर्फ पॉंट, इंपेरिटी, सैंटेंज, अब बात चलें कि इंपेरिटीव सैंटेंज, हमने देखा, कि हम, आइसेरिटीव सैंटेंज कर चुके, इंटेरिटीव हम ने कर लिया, डवॉ एस, हमने कने हिने, तीनों की पहचार भी, हमारे सांथिती, एसेरिटीव सैंटेंज से इंटेरिटीव स Opte, हमारे से इसर्ट हो रहा था, अब हॉन पात करते हैं, इस ब्छ पहले हिस का आइडेंटिटीपिकेशन के Dollar इसकी पहले पहचार दिख लेते हैं कि आखी हम यह इंपरेटिव सेंटेंस अतागा चलेगा कि यह इंपरेटिव सेंटेंस है उसके लिए क्या है पर्स पॉइंट मैं बउप से सबसे बड़ी पहचार जो इंपरेटिव सेंटेंस की है वो हैं कि यह सेंटेंस मैं बउप से स्टार्ट है दूसरी पहज़ा, start, redo, do or do not यह sentence अब पर do या do not से भी start हो सकता है पीसरी पहज़ा, start, redo, please or kindly, यह sentence अब प्लीज और kindly से भी start हो सकता है यह तो होता है इसका अधिनिफिकेस है, यह होता है इसकी पहज़ान है आलो, यह का फिसे हो दूसरी इसकी है जो सेट पर लिखते हैं के रिपोर्टिंज पिच के अंदर उसका sense क्या होता हमने अम तक तो पड़ा ऐसा रेट्व में टॉल्ट इंडरोगेट्व में ask और WSB की हमने ask भी पड़ा है लेकिन अब बात चल रहे हैं imperative sentence की तो imperative sentence में self to case मांग पर हमें क्या use करना है बड़ा ध्यान से देखना हम use कर सकते हैं order order कमीन होगा order का होपाएं आदेश जब sentence में order भी आदा रहा हो तो order use गया जाएगा जब sentence का sense order क्या रहो sentence में आदेश गया रहा हो order गया जा रहा हो तो वहाँ हमें सेट की प्लेस पर order डिप्ती जी करना है दूसरी बार advise जब सहला दीचारी हो sentence में order का सला हो जैसे दोक्तर आप तोर पर एडवाइज देते हैं टीचर एडवाइज देते हैं टीचर और भी देते हैं पैरेंट्स आप तोर पर एडवाइज देते हैं और कभी-कभी उसमें order का सैंस भी रहता है तो जब हमारे पास order का सैंस हो तो हमें आदेज एडवाइज होतों हमें सला यूज कर दिये हैं हम सैट्टू के प्लेस पर रिक्वेश्टेट भी यूज कर सकते हैं रिक्वेश्टेट का हुआ प्राक्था करना जिसमें यह माना जाएगा कि यदि आपका sentence if you're recorded speech speech sentence start review please or kindly अगर आपका reported speech इसका sentence जो है प्लीज या कानी से start हो तो वहाँ सैट्टू के पेस पर हमें requested use करना पड़ता है नहीं तो हम requested use कुछ नहीं करते है फिर बात करते है for that for that का बताए मना करना इसका उसका प्रत रहे एक लोर एक नालोमा जोना ना बता को वे सिदा बता देखाऊ औको मैं यदि आतना sentence don कॉंड से start हो तो वहां आपको for that use करना है सिदी सिवान ने ordered, advised, requested, for that यह जीजे आपको use करनी है इसके अलाबा हमें कुछ की use नहीं करना है तो यह बात हुई नहीं करना है फिर हम बात करें हमारे कंजक्सक्ति तो हम देखते हैं कंजक्शन जैसे के हमने देखा रहा assertive sentence में कंजक्शन हम that use कर रहे है interrogative के इंदर हम if कंजक्शन यूज कर रहे है और हमने डब्लोयज चाल sentence में कंजक्शन डब्लोयज को ही यूज किया लेकिन जब आपकर sentence इन से start हो यह पहचान हो हमाई पास हमारा sentence अगर intelligent sentence क्या हो तो महां हमें तू का use करना है महां कंजक्शन हमारा तू लगेगा उसके अलाबा गुल्स सारे same not change हमें कोई गुल्स जो प्रणाउं का है चाले टैंस का change है वो सारा का सारा same रहेगा अज़ा बाकी conditions आपके सामने हैं अब हम देखते है sentence first example the doctor said to the present comma inverted comma take your medicine on time take your medicine on time इसमें doctor को है क्या रहा है doctor advice doctor क्या रहा है doctor advice इसमें रहा हम स्टु के प्लेश पर the doctor पर आडवाइज दा पैसेंग यह हमने हीज दिया हमने एक चैन्ज दिया है जो पॉइटिंग स्पीच के अंदर पॉर हो है सैटू की प्लेज पर हमने एडवाइज लिख दिया अब हम लगाएंगे कंजक्शन क्योंकि फॉस्सेंक्विट आड़े पर हमें कंजक्शन यूज करना है अब इसका मैन वह सुन लें मैन जूल सुन लें इसका क्या है उसका मैन यूज यह कंजक्शन जो वहा आता है के सबसे पहद करते हम आगे चले बहें मैं वरब से सबसे यह पहचार जो हमने ऐटिफीकेशन देगा ता। उसमें हमने देखा था कि sentence जो उसके मेंवरब से स्टार्ट होका वह वह हमारा Interative Sentence जहेदा आएगा, तो यह sentence मेंवरब से स्टार्ट होना है टे और कॉणें सभेएं का बाद भी हमें मैंद वरभ का ही यूज लगाक्त मैंन वर यूज़ के बाद आगे जैसा जो प्राइज मों कोई क्या हूँ очान करना है हूं इसको क्यों chili कि शेर्ट नहीं करता हम देखें हमारा आरा यॉर यॉर प्रॉतार वहां फ्रॉल स्टा लॉंश्के प्रॉल प्रॉट इफादिक जय जोगा यॉर पहुत पैसेंट से तेंगा ही यसी कुछ भी भी हो सकता है ऑफ पी इसको मान सकते हैं तो यॉर यू यू यॉर थार अग्रोली करता है उ और प्यासन की घरावरी आप धी मांगर चले तो धी धी हेजु हमारा माना जाया हेजु मैंदिशी और काने फुल्सकों इस तरह हमारा फॉस्स स्टेंश कम्प्रीटों सब्सक्राइब स्टेंशे कमांगर शीद तो नायाच उसब्सक्राइब कमांगर तो एकुमा शीद नायाच उसब्सक्राइब आटेंश नायाच अनमिट इन दा मॉर्णी यह संदेन्स है हमाया the commander said to the soldiers comma इवर ते attack on the इन इमेज दा मॉर्णी यहां attack आया बाहा है attack से इस्टा बोला यह संदेन्स और attack में वर्व है, में वर्व की 1st form है, अब commander soldiers को रहा है, the commander set the soldiers, commander कमी advice निये देता, कमी request निये करता, commander सिर्फ order देता है, क्योंकि इस यह नहीं, order दिया दता है, advice कभी निये दिया, तो यहां हमार sentence हुआ, the commander, order, the soldiers, conjection to, two conjection हमने की इस तरिया, conjection हमें भूलना रही है, भूलने पर marks कटे, two conjection हमने इस यूज किया, man-barab इस यूज करें नहीं है, man-barab है, attack, rules 1 ही है, man-barab के बाद, जो हो, उसके apple हमें चलना है, कोई change यह तो करो, नहीं है, तो मत करो, जैसे इसमें आप देखें, on the evening, on the evening, in the evening morning, कोई change नहीं, तो यह एक order वाला sentence हो जया, order sales जब निकलता था, हमने उसको change किया था, अब हमाड़ी देखें, थर्ड सेंटेंच, दिया, sad to me, यह पॉमा, inverted, पॉमा, प्लीज, गीव मी, यॉर पैम, फॉल इस्टॉप, inverted, पॉमा बन, अब हम देखें इस sentence को, यह sentence, प्लीज इससे start हो रहा है, आपको बता दिया है, मैंने एलेक, प्लीज यह आपकी सेंटेंच सेंटेंच start होगा, तो sad to के प्लेज पर हमें क्या लिखना है, इसके बारे के पहले से ही बताया जाता है, तो हम इस sentence को देखें, तो धिया, अब फ्लीज आया है, तो sad to के स्थान कर होगा हमारे requested, धिया, requested me, conjunction to. rule क्या था rule यही ता रां कंजक्षन के ठीक बाद मैंडड़ हमगे सब्राद का यूज करता है इसके लवाक लिए यहां नाका तो अधेखे कि मुझनी कंजक्षन को यहां आ रहा है में इवार में रबाद मेन्वरब आका गीव से तो कॉंजेक्शं के बीच में हमारे पास प्लीज आ JJ क्वारण ऑर सॉच्ण के बीच में हम आरे प्लीज पैर हम राण इसका हतलिया हुआ रोल्स के एकॉर्डिंग हमें प्लीज काइंडली को हटाना पड़ेगा दुबारा हम इसका यूज साइटेंस में नहीं करेंगी इसलिए हमाले पास हुआ गीव सीजा का सीजा हमें इसको ले दिया ले इकाट दियोंने खटा दिया प्रोनाम paradox मीए परसन दिया से चेंग सबस्जेट से चेंग आइ इस में और दिया सेडिदिड चेंग हिंग करें सी फेर याँ यूर बच्ट यूज आधिटीड मी से चेंग हुआ यू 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 यूर धहरद कोनी मी के धहरद कुली वाई निया माई नाय पैन पोड़िश्ट और छॉब गौऽ तरुफ। जालन कोमा गौन टुब कुमा तरुब गौन टिप्लाओ फ्लोवर्स फ्रॉम इस गार्ड फुलिस्टॉप इंवर्टे कॉमा पाई ये जांप लगने डॉंट का ले लिया मनौद सैब तु तु पुलिस्टॉप इंवर्टे कॉमा प्लोवर्स फ्रॉम इस गार्ड डॉंट के लिए मैंने आपको पहले सी रिखा जब डॉंट आने पर हमें फॉर्बेड यूज़ करना है सैट्ट के प्लेस पर क्या यूज़ करना है फॉर्बेंट तो देखें ये शे फॉर्बैल्ड गेट सिस्टर तो इता कहां कर लिए पर लेकर स्टू के प्लेस पर चैंस करके सबसे पहले आप लगा लिया करो तो कि अगर बूल गए तो हमारा मांक्स कटने अगा चांस हंडेट परसेंट रहता है अब हम आगे बात करें हमने देखा फॉर्बैट यूजगी आंगे से प्लेस पर फॉर्बैट का रताएं बना करना तो और अगे सेंटेंश सो था मोझा ड्राइ ड्रॉनक्ट यूजगे कि एक बास को बार बार कही नहीं चाके इसलिए हम क्या करेंगे इस डॉंट को यूज नहीं करेंगे क्यों तो कि रूल यही है कंजक्शन के ठीक बाद मैंवर्ड आना चाहिए और मेंवर्ब हमारे पास है, प्लक काट रहता है, ठोड़ तो, कंजक्शन के ठीक बाद हमें मेंवर्ब रहा है, और बीच में आ रहा है डॉन, हम उसको यूज नहीं कर रहे हैं, क्यों यूज नहीं कर पहले हैं? क्योंकि हमारा नेगेटिव का सेंस दे रहा हैं, इस लिए रहा है, और और इस को हमने चेंज कर दिया, this, how, that, by, यही ध्यानत रहे है, रूल्स के एफोडिंग जो आ रहा है, जो आपको चेंज करना है, तीनों चार्ट में लिखा रहा है, वो आपको शूर चेंज करना पड़ेगा, अगर आपने जल्दी में या जल्दबाजी में य यह सोचा कि हम इसको चेंज क्यों गले आस्पें नहीं है, तो ऐसा sense हमारे गण में नहीं आनी चाहिए, ऐसी feelings नहीं आनी चाहिए, हमें इसको चेंज क्यों करना है हम देखें, हमने जैसे कि आपको पहले ही बताया रहा है कि हमारे exam में first sentence जिस्टा हमने को the speech का sentence करता है, जैसे कोमा तका जो sentence है, हमारा exam में solve किया आएगा, अगर exam में four bed लगा आए, तो उसको solve करने लग तरीका आपके सामने है, लेखी नगर, इसी sentence को बनाने का यह तरीका हो रहे है, दो थाले को, लेखी नगर, four bed न आए, जैसे कि sense निकल रहा है, पर नोग सैको, इस sister don't cut flower from this garden, इस बगी के से फूल मत तोड़ो, advice के राइट में है, यहां से आप फूल मत तोड़ो, अगर exam में, बोर्ड में, या आपके जो home page लिए जाते हैं, उसमें, फॉर्वेट के प्लेश पर, advice आज आए, तो क्या परना है, तोड़ो क्या आँसे देखना, हलका असा चेंज रहेगा, हमने हम क्या दिया, four bed निजटा, हमने advice कि रहेगा, order भी आ सकता का, एकर order का sense निकलता तो, हम यहां order ले रहेगा, लेकिन यहां sense निकलना है, advice का, हमने advice रहेगा, अब बात यह रही, कि भई, negative sense अभी तर हमारे पास नहीं आया, और sentence जो है, वो negative है, और negative sense अभी तर नहीं आया, ओपर आए, answer में तो negative sense पॉर्वेट देरा था, लेकिन यहां अभी तर negative sense नहीं आया, इसलिए हमें negative sense भी लेना है, और sentence भी बनाना है, sentence का rule भी जा रखना है, कि अब बात को देखते हैं, हमें negative sense लगाना है, तो के बात लग नहीं सकता, क्योंकि तू के बात तो हम negative sense अब बना चाहिए, इसलिए हम क्या करेंगे, क्योंकि नौट को, दू हना इसमा ध्यान का, जू हम यूज नहीं कर सकते हैं, हमें दू को यूज नहीं करना है, और नौट जो है, नौट कंजिक्शन से पहले आएगा, नौट तू, ये rule हो गया ये बात हैं, हाँ, अगर आपका sentence में for better रिखा आये exam में, तो आपको change करने का, solve रने का तरीका ये रहेगा, दू को हटा दिया जाएगा, और नौट को कंजिक्शन से पहले लेना है, नौट तू, लग्वर्स, from that garden, आया वासन में, तो हमने देखा, जब for better का, तो हमने do not पुरही अटा गया, तू के बाद मैंवर्स लेके हमाना काम हो गया, और हमने यहाँ देखा, advice का, तो हमने, क्यावर do अटाया, not को कंजिक्शन से पहले लिया, प्लाकुल, flowers from that garden, यह महीं, do not go soil कर देखा, तरीका, यही हमाल पास, the teacher, sad to the students, comma, invert a, comma, do your work on time, and stop inverted, comma, हम देखते हैं, हमने पहले do not use किया था, उसके sentence को बना देखे, दो तरीके दे, और दो लों तरीके आपको बता देखा, अगर एंचानल, लगाएं, हमें फॉर्वेट का तरीका भी आ दिया, फॉर्वेट ना लगाएं, advise दिया, order का sense निकलता हो, तो उसको सॉल्टर्णिकर तरीका भी आपको बता दिया, गया, लेकिन अब हमारे पास सिर्फ do आया है, do your work on time, do के साथ not आ रहा है, वो sentence negative sense दे रहा है, उसमें do का को use नहीं है, लेकिन क्या वर do आ रहा है, not नहीं है, तो ये do हमारा main work माला जाएगा, हम sentence देखे, इसमें the teacher said to the students, do your work on time, तो इसमें the teacher advised the students कंजक्शन हमें to use कर लिया, बूल वही है, कंजक्शन के ठीक वाद हमें main work use करनी है, और main work इसमार माला पास से do, not नहीं है, के वाद दू है, वो हमारा main work है, तो do हमने use कर लिया, अब हमें pronoun change देना है, तो ये ही change आया है, pronoun का your, your second person object student से change होगा है, हम देखे, student दी है, ये students, it means plural subject हमारे पास में आया है, प्लूरल subject के लिए आपको जैसे कि पहले ही जहरे नमर चार्ट में, pronoun चार्ट में दिख्वाजिया कहा था, कि प्लूरल subject हमारा दे माना जाएगा, हम जो your को change करेंगे, वो दे मानकर change करेंगे, ही यसी मानकर हम change नहीं करेंगे, तो your में हम देखे, you, you, your, third finger use हो रहा है, इसलिए they का third finger क्या होता है, they, them, their, हमने your को change करके लिख दिया, their work on time, तो इसकर हमने हमारे imperative sentence को देखा, उसके examples देखें, हमने कहां ordered, requested, forward, advise, कहां कैसे change हो रहा है, हमने पूरे पूरे इसको समझा पड़ा, फिर भी अगर कोई doubt हो, तो आप हमें message करें, हमारे WhatsApp ग्रूप पर आप इसको message करके हमने समझा पूझे, हम आपको जरूर इसका reply देंगे, इस channel को ज़्यादा से ज़्यादा subscribe करें, और bell icon को रवाना नव मुले, thank you.